नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम देखने वाले हैं बिहार एसआई का न्यू प्रैक्टिस सेट और ये आपका Khan sir के द्वारा जो है प्रैक्टिस सेट निकाला गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं Bihar daroga टेस्ट सीरीज और ये आपका सेट नंबर वन होने वाला है। और आपको देखिए एग्जाम में आपको दो घंटे का टाइम मिलेगा, सौ क्वेश्चन का आपका जो है पेपर होगा। और यहाँ पर देखेंगे तो गलत उत्तर के लिए जो आपको पॉइंट टू नंबर जो है नकारात्मक अंकन जो है होगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं टेस्ट सीरीज आपका वन है। पूरा वीडियो देखिएगा और एक एक क्वेश्चन आपका रिवीजन के तौर पे होगा। और इसमें देखिए आपका कम से कम सत्तर सत्तर परसेंट जो है आपका क्वेश्चन जो है, यानी सत्तर प्लस जो है आपका क्वेश्चन सही होना चाहिए। क्वेश्चन का लेवल आप इजी बोल सकते हैं, ज़्यादा लेवल हाई लेवल का नहीं है, ठीक है। चलिए पहला हमारा प्रश्न है कि राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाया जाता है कब? देखिए राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस कब मनाते हैं तो ये उनतीस जून को जो है राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस के रूप में मनाते हैं। ऑप्शन नंबर जो है पहले का सी होगा, उनतीस जून को मनाते हैं। गोवा को पुर्तगालियों की राजधानी कब बनाया गया है? गोवा को पुर्तगालियों की राजधानी कब बनाई गई है? आंसर हो जाएगा 1530 में। क्या होगा आंसर? 1530 में, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। विद्युत सेल ऊर्जा का रूपांतरण करता है। आंसर हो जाएगा रासायनिक को विद्युत में। क्या होगा आंसर? रासायनिक को विद्युत में, ऑप्शन नंबर जो है तीसरे का ए राइट होगा। निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है, यानी हमारा इसमें गलत क्या है? देखिए सापेक्ष यानी सापेक्षता सिद्धांत की बात करते हैं तो आइंस्टीन सही है। चुंबकीय प्रेरण सिद्धांत की बात करते हैं तो माइकल फैराडे सही है। तरंग सिद्धांत की बात करते हैं तो वेबर आपका गलत हो जाएगा, वेबर नहीं होगा दोस्तों, ये आपका हाइगेंस होगा, है ना, हाइगेंस होगा। बाकी विद्युत चुंबकीय सिद्धांत की बात करते हैं तो मैक्सवेल आपका सही दिया गया है। नेक्स्ट है कि उष्ण कटिबंध कौन उष्ण कटिबंधीय घास का मैदान है? आंसर हो जाएगा पांचवें का देखेंगे तो ऑप्शन नंबर डी होगा, सवाना जो है राइट आंसर हो जाएगा, डी करेक्ट होगा, सवाना। राष्ट्रीय आपातकाल निम्न आधारों पर लगाए जा सकते हैं। राष्ट्रीय आपातकाल जो है किस आधार पर जो है ये आपका लगाया जा सकता है? अब देखिए राष्ट्रीय आपातकाल की बात करते हैं तो आर्टिकल की बात करते हैं तो तीन सौ बावन में आपका दिया गया है। और किस किस बेस पे ये आपका लगाया जा सकता है इसको हम जानेंगे। देखिए इसमें आप देखेंगे तो युद्ध के आधार पर, बाह्य आक्रमण के आधार पर और सशस्त्र विद्रोह के आकार आ, मतलब आधार पर। तो आंसर देखेंगे तो डी होगा, ए बी सी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा, युद्ध, बाह्य आक्रमण, सशस्त्र विद्रोह हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न के धन विधेयक की परिभाषा वर्णित है कौन से अनुच्छेद में? देखिए धन विधेयक की जो परिभाषा है किस अनुच्छेद में वर्णित है, इसका सही आंसर देखेंगे तो ऑप्शन नंबर बी होगा, अनुच्छेद 110 में वर्णित है। किसमें है? अनुच्छेद 110 में, ऑप्शन नंबर बी होगा। रेलवे रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष यानी सीईओ कौन बने हैं? तो अभी देखिए प्रेजेंट टाइम अगर आप देखेंगे तो रेलवे बोर्ड के जो अध्यक्ष हैं दोस्तों ये आपके हो जाएंगे सतीश कुमार, है ना। बाकी क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आप जाएंगे तो आंसर आपका हो जाएगा Jaya Varma Sinha, Jaya Varma Sinha, option number A right answer होगा। जी ट्वेंटी का उन्नीसवां दो हज़ार चौबीस सम्मेलन कहाँ होगा? उन्नीसवां दो हज़ार चौबीस सम्मेलन जो है कहाँ होगा? तो ये आपका हो जाएगा ब्राज़ील में होगा। कहाँ पर? ब्राज़ील में होगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो बी जो है सही आंसर होगा। चलिए अगला हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन। पुलकेशिन द्वितीय द्वारा, पुलकेशिन द्वितीय द्वारा नर्मदा नदी के किनारे हर्षवर्धन के पराजय का प्रमाण मिला है, प्रमाण मिलता है किस लेख में या फिर किस अभिलेख में? तो इसका आंसर देखेंगे तो आपका एहोल अभिलेख होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा एहोल अभिलेख। दिल्ली सल्तनत का एकमात्र सुल्तान जिसने अपनी आत्मकथा स्वयं लिखा है, आंसर हो जाएगा फिरोज शाह तुगलक होगा। क्या होगा answer? Firoz Shah Tughlaq, option number D right answer होगा। नौ डिग्री अक्षांश अलग करता है किसको? दोस्तों नौ डिग्री अक्षांश की बात कर लेते हैं तो ये किसको अलग करता है? तो मिनिकॉय करावती करता है, है ना, मिनिकाय करावती करता है, ऑप्शन नंबर बारह का ये होगा। कपास अनुसंधान संस्थान अवस्थित है, कपास अनुसंधान संस्थान अवस्थित है कहाँ पर? तो ये नागपुर में स्थित है। कहाँ पर? नागपुर में है, ऑप्शन नंबर सी होगा नागपुर में। भारत में सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? भारत की सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? तो ये हो जाएगी चेनाब नदी। क्या होगा answer? Chenab, option number B होगा। आवर्त में बाएं से दाने, बाएं से दाएं जाने पर परमाणु आकार घटेगा, बढ़ेगा, कोई परिवर्तन नहीं होगा, पहले घटेगा फिर बढ़ेगा। तो इसका आंसर क्या होगा पंद्रह का? तो इसका आंसर देखेंगे तो आवर्त सारणी में जब आप बाएं से दाएं जाएंगे तो परमाणु का जो आकार होता है आपका घटेगा। क्या होगा? घटेगा, ऑप्शन नंबर पंद्रह का ए होगा, घटेगा। अम्ल में सामान्यतः गुण पाया जाता है, आंसर हो जाएगा जैसे प्रोटॉन दे सकता है, उसके बाद देखेंगे तो इलेक्ट्रॉन ले सकता है। आंसर आपका देखिए सी होगा, ए सी आपका जो है राइट आंसर होगा। आर्य महिला समाज की संस्थापक थी कौन? आर्य महिला समाज की संस्थापक थी कौन? आंसर हो जाएगा पंडिता रमाबाई। क्या होगा answer? Pandita Ramabai, option number देखेंगे सत्रह का तो ये होगा। देखिए बिहार से का टेलीग्राम पे ग्रुप बनाया गया है, डेली बेसिस पे आपका प्रैक्टिस सेट चलता है। अगर आप अभी तक ज्वाइन नहीं हुए तो ज्वाइन हो जाइए और डेली बेसिस पे सेट बनाइए। जितना सेट बनाएंगे उतना ही आपके एग्जाम के लिए बेहतर होगा। तो ये रहा WhatsApp number eight seven five six five four six five double three. आप इसे जो है बिहार से लिख करके मैसेज कीजिएगा, आपको प्रॉपर जानकारी मिल जाएगा। बोला कि बुद्ध की प्रथम मूर्ति प्राप्त हुई, प्राप्त हुआ किस काल में?
तो ये आपका हुआ था दोस्तों 18 का देखेंगे तो ऑप्शन नंबर ए होगा मथुरा काल में। क्या होगा आंसर? मथुरा काल में ए जो है आपका सही आंसर होगा। बोधिसत्व पद्मपाणि का चित्र मिला है, बोधिसत्व पद्मपाणि का जो चित्र है मिला है किस चित्रकला में? तो ये दोस्तों मिला है अजंता चित्रकला, है ना। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो बी राइट होगा, अजंता चित्रकला राइट आंसर होगा। न्यायपालिका व कार्यपालिका में पृथक्करण वर्णित है, पृथक्करण दोस्तों आपका वर्णित है तो आपका ये अनुच्छेद 50 में आता है। और ये कौन से सिद्धांत आप बोल सकते हो, जैसे कौन से भाग में है, तो देखिए भाग चार में आता है और ये आपके नीति निर्देशक तत्व सिद्धांत आप बोल सकते हैं। और ये आपका जो भाग चार में देखेंगे तो आपका 36 से लेकर के इक्यावन तक अनुच्छेद जो है इसमें वर्णित है नीति निर्देशक सिद्धांत में, है ना। तो ऑप्शन नंबर देखेंगे तो सी सही होगा। आत्मविश्वास में समास है। अब देखिए दो क्वेश्चन आपका इंग्लिश प्लस दो क्वेश्चन आपका हिंदी का अब इस बार जो है आने की संभावना है, क्योंकि पिछला वैकेंसी जो आपका बारह सौ बहत्तर का एग्जाम हुआ था उसमें ये सब जो है चार क्वेश्चन मैं हिंदी और इंग्लिश का आया हुआ था, तो उसी का अकॉर्डिंग आपका ये सेट बनाया गया है। आंसर देखेंगे तो आपका अव्ययी भाव हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है इक्कीस का ए होगा। 2023 का चिकित्सा का नोबेल दिया गया है किसको? 2023 का चिकित्सा का नोबेल दोस्तों किसको दिया गया है? तो इसका आंसर देखेंगे क्वेश्चन नंबर 22 का, तो ऑप्शन नंबर डी होगा, जिसमें से आपका कैरालिन कारिको और पियरे आगस्टिनी, है ना। तो ऑप्शन नंबर देखेंगे तो एक सेकेंड, यहाँ पे पियरे आगस्टिनी नहीं होगा, सी होगा ना। तो इसमें देखिए पहला और डू विस्मैन, तो ऑप्शन नंबर डी होगा, ए प्लस सी जो है आपका राइट आंसर होगा। तैंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक कहाँ आयोजित होगा? दोस्तों ये आपका पेरिस में होगा। कहाँ पर? पेरिस में, ऑप्शन नंबर ए होगा। अगला प्रश्न है कि वैश्विक यूनिकॉर्न रैंकिंग 2023 में शीर्ष पर कौन है? 2023 में शीर्ष पर कौन है? तो ये आपका अमेरिका होगा शीर्ष पर। कौन होगा? अमेरिका, ऑप्शन नंबर डी होगा। गरीबी उन्मूलन तथा आत्मनिर्भरता किस योजना का लक्ष्य था? तो ये था आपका पांचवी पंचवर्षीय योजना, है ना। पांचवी पंचवर्षीय योजना option number D, option number C होगा। गरीबी हटाओ का नारा जो है पांचवी पंचवर्षीय योजना में ही दिया गया था। अगला एक बैंक दर में कमी की ऋण उपलब्धता पर क्या प्रभाव पड़ेगा? बैंक दर में कमी की ऋण उपलब्धता पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो इसका आंसर देखेंगे तो आपका बढ़ जाएगा। क्या होगा आंसर? बढ़ जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है बी सही होगा। राज्यपाल कितने सदस्यों को विधान परिषद में मनोनीत कर सकता है या फिर मनोनीत करता है? आंसर हो जाएगा एक बट्टा छह सदस्य को। क्या होगा आंसर? एक बट्टा छह सदस्यों को जो है मनोनीत करता है, ए राइट होगा।
कृषि में प्रयुक्त यूरिया में नाइट्रोजन की मात्रा होती है, नाइट्रोजन में मात्रा होती है कितनी? तो ये आपका होता है 46% होता है, ऑप्शन नंबर बी होगा 46% होता है। हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे, ट्वेंटी नाइन नंबर पे देखिए उनतीस नंबर आपका है, घटनाओं को क्रमानुसार सजाइए, यानी क्रम के अनुसार बताना है कौन कौन सा कब कब हुआ था। जैसे अगर देखिए सविनय अवज्ञा आंदोलन की बात करते हैं, आंदोलन तो ये आपका हुआ था दोस्तों सविनय अवज्ञा, ये आपका 1930 में हुआ था। गांधी इरविन समझौता दोस्तों आपका हुआ था 5 मार्च को हुआ था, 5 मार्च 1931 को हुआ था। भगत सिंह को फांसी कब दी गई थी? भगत सिंह को फांसी की बात करते हैं तो ये आपका 23 मार्च में हुआ था और ये आपका उन्नीस सौ, भगत सिंह को फांसी 1931 में दिया गया था, है ना, 1931 में दिया गया था। और कांग्रेस का कराची अधिवेशन कब हुआ था? कांग्रेस का कराची अधिवेशन देखेंगे तो ये आपका वर्ष 1931 में हुआ था। पूना पैक्ट कब हुआ था? तो पूना पैक्ट की बात करते हैं तो ये आपका 1932 में हुआ था। जब आप इसका क्रम देखेंगे यानी ऑप्शन नंबर देखेंगे तो इसका सही आंसर 29 का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। पहले देखिए आपका ए होगा, फिर आपका बी होगा, फिर आपका सी होगा, फिर डी, फिर ई, है ना। तो ऑप्शन नंबर देखेंगे 29 का, तो आपका दोस्तों ए जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप इसको अच्छे से मिला लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट हम देखेंगे, बोला गुरिल्ला युद्ध में शिवाजी के अग्र, अग्रगामी कौन थे? गुरिल्ला युद्ध में शिवाजी के अग्रगामी कौन थे? तो ये हो जाएंगे आपके मलिक अंबर हो जाएंगे। कौन हो जाएंगे? Malik Ambar, option number B होगा। बोला कि वायरस के विकास के लिए आवश्यक है क्या? तो वायरस के विकास के लिए देखेंगे तो आपका जीवित कोशिकाएं हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है 31 का डी होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, क्रोमेटोग्राफी एक तकनीक है। क्रोमेटोग्राफी एक तकनीक है, तो ये है दोस्तों द्रव्य मिश्रण से पदार्थों को अलग करने का, है ना। ऑप्शन नंबर देखेंगे 32 का, तो सी जो है राइट आंसर होगा। पदार्थ के संवेग वेग का अनुपात क्या है? पदार्थ के संवेग वेग का अनुपात क्या है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर देखेंगे तो डी होगा, द्रव्यमान होता है। क्या होगा? द्रव्यमान, ऑप्शन नंबर डी। ब्रोमीन सामान्य ताप पर होती है, ब्रोमीन सामान्य ताप पर होती है, आंसर होगा द्रव्य। क्या होगा आंसर? द्रव्य जो है राइट आंसर होगा। भारत में सर्वाधिक भूभाग पर कौन सी मिट्टी पाई जाती है? भारत में सर्वाधिक भूभाग पर कौन सी मिट्टी जो है पाई जाती है? तो इसका आंसर देखेंगे तो आपका जलोढ़ मिट्टी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा जलोढ़ मिट्टी, है ना। तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन आपका बनेगा। नेक्स्ट के बिहार के नखास पिंड आंदोलन का संबंध है किससे? तो इसका आंसर हो जाएगा 36 का देखेंगे तो ये आपका ऑप्शन नंबर डी होगा, सविनय अवज्ञा आंदोलन, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो डी राइट आंसर होगा। अगला है, घूमती हुई वस्तुओं की गति मापने वाला यंत्र कौन सा है?
आंसर हो जाएगा गायरोस्कोप होगा। क्या होगा answer? Gyroscope, option number B right होगा। मनुष्य के शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? मनुष्य के शरीर की सबसे यानी दूसरी सबसे बड़ी पूछ रहा है, तो अगर देखिए दूसरा पूछा जाए तो आप अग्न्याशय मारिएगा, ठीक है, और अगर आपसे पहला पूछा जाए तो आप यकृत मारिएगा, है ना। ऑप्शन नंबर आपका सबसे बड़ा आपका पहला में आपका फर्स्ट में आपका यकृत यानी लीवर आएगा और अग्न्याशय आपका दूसरा आएगा। अगला है गन में उपस्थित अवयव है कौन सा? गन में उपस्थित अवयव कौन सा है? तो ये आपको होगा जस्ता प्लस तांबा प्लस जस्ता प्लस टीन, है ना। जस्ता आगे पीछे बोल सकते हैं, तो पहले तांबा आएगा, फिर आपका जस्ता आएगा, फिर टीन आएगा, तो परसेंटेज के अनुसार होता है, तो तांबा जस्ता टीन होगा, बी राइट होगा। कार्य विस्थापन बलों में क्या संभव है? कार्य विस्थापन बलों में बल में क्या संबंध है? तो इसका आंसर फोर्टी का देखेंगे तो ऑप्शन नंबर डी हो, कार्य बराबर कार्य बराबर विस्थापन गुणे बल, option number D right answer होगा। कलकत्ता में उच्चतम न्यायालय की स्थापना कब की गई? कलकत्ता में उच्चतम न्यायालय की जो स्थापना है कब की गई है? तो दोस्तों ये किया गया आपका सत्रह सौ तिहत्तर के अधिनियम द्वारा किया गया है। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो इकतालीस का सी होगा। All India Trade Union Congress के प्रथम अध्यक्ष कौन है? कौन थे? ये थे आपके लाला लाजपत राय। ऑप्शन नंबर देखेंगे 42 का तो डी जो है सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है कि इंद्र, वरुण, मित्र, नासत्य का वर्णन मिलता है। आंसर होगा बोगाच कोई अभिलेख में मिलता है। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो सी सही होगा। निम्न में कौन सुमेलित नहीं है, यानी हमारा दोस्तों गलत क्या है? अब गलत के बारे में पूछ रहा है। देखिए हुंटक प्रपात की बात करते हैं, स्वर्णरेखा नदी सही है। धुआंधार प्रपात की बात करते हैं, नर्मदा नदी आपका सही है। और चुकिया प्रपात की बात करते हैं, चंबल नदी सही है, लेकिन डी आपका गलत है। दूध सागर जलप्रपात या फिर प्रपात की बात करते हैं, नर्मदा नदी आपका नहीं होगा दोस्तों, ये आपका हो जाएगा मांडवी नदी होगा। क्या होगा? मांडवी नदी। तो आप इसको बना लीजिएगा अच्छे तरीके से। नेक्स्ट प्रश्न कि भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहते हैं किसको? भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ किसको कहते हैं? तो दोस्तों फोर्टी फाइव नंबर आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर बी होगा, स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी को कहते हैं, है ना। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो आपका बी होगा, स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी को कहते हैं, बी राइट होगा। बिहार में गंगा के दक्षिण से मिलने वाली नदी कौन सी है? बिहार में गंगा के दक्षिण से मिलने वाली नदी आपकी कौन सी है? तो ये आपकी हो जाएगी पुनपुन नदी। क्या होगा दोस्तों? पुनपुन नदी। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो ए राइट होगा। यंग बंगाल आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? प्रवर्तक थे कौन?
आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर देखेंगे 47 नंबर का, तो ऑप्शन नंबर डी होगा, डेरेजियो जो है सही आंसर होगा, डेरेजियो है ना, डी होगा। समवर्ती सूची का प्रावधान लिया गया है कहाँ से? देखिए समवर्ती सूची का प्रावधान दोस्तों आप देखेंगे तो कहाँ से लिया गया है, तो दोस्तों ये आपका लिया गया है ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है, मूलाधिकार आपका अमेरिका से लिया गया है। संविधान संशोधन की बात करते हैं तो आपका अफ्रीका से लिया गया है। चलिए नेक्स्ट हम देखेंगे कि राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाने के लिए सदन के कितने सदस्य से हस्ताक्षरित नोटिस प्रस्तुत जो है करना होता है, प्रतिशत के मामले में पूछ रहा है। तो देखिए इसका आंसर उनचास का देखेंगे तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, पच्चीस प्रतिशत जो है आपका सही होगा, पच्चीस परसेंट ऑप्शन नंबर ए होगा। निम्न में से कौन सुमिलित नहीं है, यानी हमारा इसमें गलत क्या है। देखिए बलवंत राय मेहता समिति की बात करते हैं तो उन्नीस सौ साठ आपका गलत हो जाएगा, या आपका उन्नीस सौ साठ नहीं होगा दोस्तों, यह आपका वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन हो जाएगा। बाकी अशोक मेहता समिति जो है उन्नीस सौ सतहत्तर सही है, एल एन सिंघवी समिति जो है आपका उन्नीस सौ छियासी सही है, दिनेश गोस्वामी समिति की बात करते हैं तो उन्नीस सौ नब्बे आपका सही दिया गया है। उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम को किसने दा, दा, दासता है ना, दासता, दासता का नया चार्टर कहा था, दासता का एक नया चार्टर कहा था, तो इसका आंसर इक्यावन का हो जाएगा, नेहरू के द्वारा यह कहा गया था, ए राइट होगा। बिहार में व्यक्तिगत सत्याग्रह के प्रथम सत्याग्रही थे कौन? बिहार में व्यक्तिगत सत्याग्रह के प्रथम सत्याग्रही कौन थे दोस्तों, ये कौन थे बताइएगा। तो बावन का आंसर देखेंगे तो आंसर आपको हो जाएगा श्री कृष्ण सिंह। दूसरे की बात करते हैं तो अनुग्रह नारायण सिंह, ये आपके सेकंड नंबर के हो जाएंगे और ये आपके फर्स्ट नंबर के हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तिरपन, बोला कि पदार्थ की प्रकृति हृदय गति को बढ़ाती है, हृदय गति को बढ़ाती है, तो ये आपका आंसर देखेंगे तो आपका अम्ल जो है सही आंसर होगा, ए करेक्ट आंसर होगा अम्ल। चलिए नेक्स्ट हम देखेंगे कि किस काल में अछूत की अवधारणा स्पष्ट हुई है, किस काल में अछूत की अवधारणा जो है स्पष्ट हुई है। तो देखिए छुआछूत की बात करते हैं सबसे अधिक मामला में आप देखेंगे तो चौवन नंबर का आपका हो जाएगा उत्तर वैदिक काल में सबसे अधिक जो है देखने को मिलता था, तो बी जो है आपका सही होगा उत्तर वैदिक काल में। मुगल काल में मदद ए मांस, मदद ए मांस था कौन? देखिए मदद ए मांस की बात करते हैं तो आंसर आपका हो जाएगा विद्वानों को कर मुक्त भूमि, है ना, ऑप्शन नंबर जो है पचपन का डी होगा, विद्वानों को कर मुक्त भूमि, ऑप्शन नंबर डी। वनों के संरक्षण संवर्धन की क्रिया कहलाती है। आंसर देखेंगे तो छप्पन नंबर का ऑप्शन नंबर बी होगा, सिल्वीकल्चर होगा। क्या होगा answer? Silviculture, option number B. पौधे नाइट्रोजन किस रूप में प्राप्त करते हैं? पौधे नाइट्रोजन जो है किस रूप में प्राप्त करते हैं? तो ये प्राप्त करते हैं नाइट्रेट के रूप में। क्या होगा? नाइट्रेट के रूप में, option number C. Leukaemia cancer में आरबीसी में क्या होता है? ल्यूकेमिया कैंसर में आरबीसी में क्या होता है? तो देखिए इसका आंसर देखेंगे अंठावन नंबर का, तो आपका असाधारण वृद्धि होगा, असाधारण वृद्धि, ऑप्शन नंबर ए। मेंडल का आनुवांशिकता सिद्धांत आधारित है। मेंडल का आनुवंशिकता सिद्धांत दोस्तों किस पर आधारित है? तो ये आपको हो जाएगा लैंगिक जनन पर। किस पे? लैंगिक जनन पर, ऑप्शन नंबर बी सही होगा।
बोला कि आर्थिक मंदी आमतौर पर संबंधित है किससे? आर्थिक मंदी आमतौर पर संबंध रखता है किससे? तो ये आपका हो जाएगा अब अब स्थिति पर, है ना, अब स्थिति पर, ऑप्शन नंबर ए। कौन राजकोषीय नीति का उपकरण नहीं है? कौन राजकोषीय नीति का उपकरण दोस्तों नहीं है? तो आंसर देखेंगे तो आपका ओपन मार्केट ऑपरेशन है ना, ऑप्शन नंबर देखेंगे इकसठ का तो सी जो है सही आंसर होगा। अलीनगर की संधि किनके मध्य हुई थी? जो आपका अलीनगर का संधि है किसके मध्य हुआ था? तो ये आपका सिराजुद्दौला क्लाइव के बीच में हुआ था। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो ए राइट आंसर होगा। भोजन का सर्वाधिक अवशोषण कहाँ होता है? भोजन का सर्वाधिक अवशोषण जो है कहाँ होता है? तो ये आपका इलियम, क्या हो जाएगा दोस्तों? इलियम जो है आपका सही आंसर होगा। राष्ट्रपति का विधेयक पर सहमति या वापस लौटाना किस अनुच्छेद में वर्णित है? किस अनुच्छेद में वर्णित है? देखिए चौंसठ का सही आंसर देखेंगे तो अनुच्छेद 111 जो है राइट आंसर हो जाएगा। चौंसठ का जो है आपका ऑप्शन नंबर बी होगा। राष्ट्रीय आपातकाल के समय लोकसभा का कार्यकाल बढ़ाया जा सकता है। तो जो आपका लोकसभा का जो कार्यकाल है दोस्तों आप देखेंगे तो पैंसठ का आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी होगा, जिससे अनिश्चित काल तक लेकिन एक बार में एक वर्ष, है ना, अनिश्चित काल तक लेकिन एक बार में एक वर्ष, ऑप्शन नंबर जो है पैंसठ का डी होगा। जीवाणुओं, देखिए जीवाणुओं की कोशिका भित्ति बनी होती है किसकी? जीवाणुओं की जो कोशिका भित्ति है ये बनी होती है काइटिन की बनी होती है। किसकी? काइटिन के, ऑप्शन नंबर सी होगा। सहकारी समितियों को संवैधानिक दर्जा प्राप्त है। सहकारी समितियों को संवैधानिक दर्जा प्राप्त है तो ये आपका प्राप्त है संतानवेवां संविधान संशोधन, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो सी सही होगा। आय की असमानता का माप किया जाता है किससे? किससे आपका माप होता है? तो आपका लॉरेंज वक्र है ना, सॉरी लॉरेंज कर्व हो जाएगा या फिर वर्क जो भी है, तो लॉरेंज आपका यहाँ पर कर्व लिखा गया है तो आप इसको याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। अगला प्रश्न है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा, किस अनुच्छेद में वर्णित है? ये कौन से आर्टिकल से संबंधित है? तो इसका आंसर देखेंगे तो 69 का आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 75 का क्लाउज 1 हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है ए सही होगा। लीडर समाचार पत्र के संस्थापक थे कौन? लीडर समाचार पत्र के संस्थापक कौन थे? तो ये हो जाएगा मदन मोहन मालवीय होंगे। कौन होंगे? Madan Mohan Malviya, option number B होगा। अगला है कि नमक को बर्फ में मिलाने पर हिमांक, नमक को बर्फ में मिलाने पर हिमांक क्या होता है? तो ये आपका घटता है। क्या होगा दोस्तों? घटता है, ऑप्शन नंबर बी होगा। पृथ्वी के लिए पलायन वेग का मान क्या है? जो पृथ्वी का पलायन वेग का मान होता है ये आपका ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकेंड होगा। किलोमीटर घंटा मत मार दीजिएगा, आपका ऑप्शन नंबर ए है जो है सही होगा, ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकेंड होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। चलिए नेक्स्ट हम देखेंगे, अगला हमारा क्वेश्चन है, लैंगरहैंस के द्वीपिका के किस कोशिका से इंसुलिन का स्रावण होता है? इंसुलिन का स्रावण होता है तो आंसर आपका हो जाएगा बीटा कोशिका होगा। क्या होगा आंसर? बीटा कोशिका, ऑप्शन नंबर बी। एक मोबाइल फोन चार्जर है, एक मोबाइल फोन चार्जर है तो स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है, है ना। ऑप्शन नंबर देखेंगे चौहत्तर का तो सी सही होगा। वस्तु की मात्रा बदलने पर क्या अपरिवर्तित रहेगा? क्या अपरिवर्तित रहेगा? आंसर होगा घनत्व। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो डी होगा। दीवान ने मुस्तखराज विभाग की स्थापना किसने की थी? क्या होगा आंसर? तो ऑप्शन नंबर देखेंगे तो ऑप्शन नंबर डी होगा, अलाउद्दीन खिलजी होगा। घोड़ा दागने की व्यवस्था जो है इसी के समय में शुरू किया गया था। अगला कि सिंध का विलय कब किया गया? सिंध का विलय दोस्तों कब किया गया? तो ये किया गया था आपका अठारह में किया गया था। ऑप्शन नंबर ए होगा अठारह अखिल भारतीय किसान सभा का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? अखिल भारतीय किसान सभा का जो प्रथम अधिवेशन है कहाँ पर हुआ था? तो 78 का देखेंगे तो आपका ये लखनऊ में हुआ था। कहाँ पर? Lucknow, option number C. अगला कि इंडियन रिफॉर्म एसोसिएशन की स्थापना कब की गई है? इंडियन रिफॉर्म एसोसिएशन की स्थापना आप देखेंगे तो ये किया गया था केशव चंद्र सेन के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर ए होगा। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? अब देखिए ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था बताइएगा, तो ये आपको हो जाएगा पामस्टर्न, है ना। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो 80 का डी सही आंसर होगा, पामस्टर्न। महाराष्ट्र सरकार द्वारा पहला उद्योग रत्न पुरस्कार दिया गया है किसको? तो ये दिया गया था आपका रतन टाटा जी को, जो कि अभी उनका फिलहाल में हाल फिलहाल में जो है निधन हो गया है, तो ये भी आप अच्छे से याद रखिएगा। भारत ने चंद्रमा पर अंतरिक्ष यात्री भेजने का लक्ष्य रखा है कब? तो इसका आंसर आपको क्या होगा 82 का बताइएगा। देखिए 82 का सही आंसर देखेंगे तो 2040 जो है सही होगा, ऑप्शन नंबर सी सही होगा 2040। हाल ही में चंद्रमा अंतरिक्ष यान को चल, चलाने के लिए भाप का उपयोग किस देश की एजेंसी ने किया है? किस देश की एजेंसी ने किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा जर्मनी होगा। क्या होगा आंसर? जर्मनी। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो सी जो है सही उत्तर होगा जर्मनी। चलिए अगला है, बोला गजह गजह कोधा अभियान प्रारंभ किया गया। गजह कोधा अभियान प्रारंभ किया गया। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर देखेंगे तो सी होगा असम, राइट आंसर हो जाएगा असम। अगला है कि अबला जीवन हाय तुम्हारी यही कहानी, आंचल में दूध और आंखों में पानी, उपरोक्त कथन उपरोक्त काव्य में रस है किसका? किसका है दोस्तों बताइएगा। देखिए इसका सही आंसर देखेंगे पचासी नंबर का तो आपका करुणा करुणा रस हो जाएगा, यानी करुण रस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे पचासी का तो डी हो, करुण रस जो है आपका राइट होगा, करुणा रस। नेक्स्ट प्रश्न है कि नोमाडिक एलिफेंट थल सेना युद्धाभ्यास किन देशों के बीच संपन्न हुआ है?
तो यह संपन्न हुआ है भारत और मंगोलिया के बीच में, नोमाडिक एलिफेंट, है ना। हरित हाइड्रोजन के लिए भारत ने किसके साथ समझौता किया है? भारत ने किसके साथ समझौता किया है, बताइए आंसर क्या होगा। इसका सही आंसर देखेंगे 85 नंबर का, तो ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा डी जो है सही होगा, भूटान जो है आपका राइट होगा, भूटान। अगला कि change into direct to indirect, she asked me what is your name, what is your name, answer हो जाएगा she asked me that what is your name, है ना। ऑप्शन नंबर देखेंगे 88 का, तो ए राइट आंसर होगा। अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव 2023 जो है मनाया गया है, आंसर क्या होगा? इसका आंसर देखेंगे तो आपका कुरुक्षेत्र हो जाएगा। क्या होगा आंसर? कुरुक्षेत्र। ऑप्शन नंबर देखेंगे 89 का, तो ए जो है सही आंसर होगा। भारत के प्रधानमंत्री को किस देश का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार ऑर्डर ऑफ द नाइल दिया गया है? ऑर्डर ऑफ द नाइल दिया गया है किस प्रधानमंत्री को? तो ये दिया गया है मिस्र, है ना। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो बी होगा, मिस्र। अगला प्रश्न है कि द्वैतवाद सिद्धांत के प्रतिपादक थे, द्वैतवाद सिद्धांत के प्रतिपादक थे कौन? तो ये हो जाएंगे आपके माधवा, है ना, माधवाचार्य हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो बी होगा। बृहदेश्वर मंदिर कहाँ अवस्थित है? बृहदेश्वर मंदिर दोस्तों कहाँ पर अवस्थित है? तो ये आपको देखने को मिलता है तंजौर में। कहाँ पर? Tanjore, option number B. Bangladesh के साथ कितने भारतीय राज्य सीमा साझा करते हैं? तो पांच राज्य दोस्तों आपका हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे तिरानवे का, तो सी होगा पाँच। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं, अगला हमारा क्वेश्चन है। अगला है कि आसवान बांध किस नदी पर अवस्थित है? जो आपका आसवान बांध है किस नदी पर अवस्थित है? तो ये आपका है नीक नदी पर, option number A. Select the option that is nearest in meaning to the underline word, है ना। तो मैलेफिशिएंट जो आपका अंडरलाइन दिया गया है, तो इसका आंसर देखेंगे पंचानवे का, तो ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा, क्रिमिनल जो है आपका सही होगा। दोस्तों हमारा वीडियो जो है यहीं पर समाप्त होता है। इसमें देखिए 95 आपका gk जीएस मैंने समाप्त कर दिया है। इसके बाद आप देखेंगे तो आपका कुछ मैथ प्लस रीजनिंग दिया गया है, तो आप जो है ग्रुप ज्वाइन करेंगे, वहाँ से इसको बनाएंगे और अच्छे तरीके से बनाएंगे। अभी देखेंगे तो डेली बेसिस पे आपका जो है प्रैक्टिस सेट चल रहा है, स्पार्क पब्लिकेशन का चल रहा है, उसके बाद आपका किरण का चलेगा। तो ऐसे ही जब तक एग्जाम आपका नहीं होता है तब तक ये आपका जो है ग्रुप अवेलेबल रहेगा और प्री एग्जाम तक ये आपको ग्रुप है आपको मिलेगा। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।